Assalamu alaikum, hello my little friends. Today we are going to learn proper nouns. Do you know what are proper nouns? क्या आप जानते हैं proper nouns किसको कहते हैं? Learning is fun, let's find together what are proper nouns. Proper nouns क्या हैं? दोनों मिल के learn करते हैं. They all have names. आप देख रहे हैं कि ये सामने पाफ में बच्चे खेल रहे हैं. इन सब के एक, सब का अपना अपना नेम है. This is Ali. हम एक बच्चे को बुलाते हैं और वो कहता है मेरा नाम अली है. तो a name that is special to one person is called a proper noun. जो नाम एक किसी खास आदमी का होता है, उसको proper noun कहते हैं. तो Ali is a proper noun. महम is drinking. महम is a girl. लेकिन महम एक खास लड़की का नाम है. तो इस जुमले में महम जो है वो proper noun है. इसी तरह, we live in Lahore. आपको पता है, Lahore एक बहुत मशूर सिटी है. पंजाब का दारुलहकूमत भी है. इसमें बहुत ज़्यदा तारीखी इमारतें भी हैं. करारदादे पाकिस्तान भी यहां मनजूर हुई थी. तो Lahore जो है, वो एक खास शहर है. इसलिए Lahore is proper noun. इसी तरह, Javed is running. आप देख रहे हैं कि एक बच्चा भाग रहा है. तो यह कोई आम बच्चा नहीं है, इस बच्चे का एक खास नाम है. तो इसमें Javed जो है, वो एक proper noun है. क्योंके वो एक खास बच्चे का नाम है. इसी तरह, Anna lives in Islamabad. एना भी एक बच्ची का नाम है. और इसलामबाद पाकिस्तान का कैपिटल है. दारुलहकूमत है. बहुत ही खुबसूरत शहर है. तो इसमें दो proper noun है, Anna भी और इसलामबाद भी. एना एक खास बच्ची का नाम है और इसलामबाद पाकिस्तान का कैपिटल है और इसमें आगे सेंटेंस है इस फादर्स नेमी जफर उसके वालिद का नाम जफर है आपके अबूबी आपको घुड़ा बनके अपने उपर सेहर कराते होंगे वालिद की इज़त करनी चाहिए त तो जफर जो है वो प्रॉपर नाउन है इसी तरह दे आर गोइंग टू विजिट नारान नारान पाकिस्तान के शमाली अलाका जात में बहुत ही खुबसूरत टूरिस पार्ट है जहां पे पहार हैं बरफ से ढखे हुए दरियां हैं खुबसूरत और खुबसूरत वादिया हैं तो यह नारान जो है एक प्रॉपर नाउन है ठीक है तो उसके बाद हम अगली एक्जेंपल लेते हैं आप कभी नारान जाएं तो आपको बहुत खुशी होगी वकास is my best friend आपके बहुत सारे friends होंगे लेकिन वकास जो है वो आपका best friend है इसमें sentence में वकास is a proper नाउन तो अपने सिद्रा वा स्लीपिंग रात को सब सोते हैं तो सिद्रा इस नेम आफ अगल हुआ स्लीपिंग तो इसमें sentence में सिद्रा जो है it is a proper noun तो हमने बहुत सारी examples देखी तो proper noun is the name of a particular person or place और हमने ये भी देखा कि it starts with capital letter इसको उड़्दू में इसमें मारफा भी कहते हैं ये sentence के अंदर हो या शुरू में ये हमेशा capital letter से start होता है इस वीडियो को share करें comment करें और